RCB की जीत से बढ़ी गंबीर और रोई शर्मा की टिंसन प्ले आफ के लिए कटिन हुई लखनव और मुंबई की राह आखरी मुकाबला बना सब के लिए करो या मरो की जंग नमस्कार जनसत्ता में आपका स्वागत है मैं शुवम और बात करेंगे इस वक्त प्ले आफ का जो समीकरन बिगड़ चुका है जियां RCB ने जिस तरह से एक तूफानी जीत दर्ज की उसके साथ ही मुंबई हो लखनव हो या फिर CSK सबके समीकरन डगमगा से गए हैं पर रहेगी ये भी कनफरम है बाकी तीन स्पोट खा लिए और तीन स्पोट के लिए इस वक्त पंच टीमों में लडाई चल रही है लेकिन चार टीमें प्रबल दावेदार है उनमें नाम आता है CSK मुंबई लखनव और RCB अब इन चार टीमों से कौन कौन सी टीमें पहुँचेंगी ये बहुत दिल्चस्प हो चुका है बात करते हैं कल RCB की जीत के बाद क्या मुंबई इंडियन्स और लखनव सूपर जाइंस प्लेओप में पहुँच सकती है नहीं ये लगातार सवाल उट रहा है मैं आपको बताता हूँ ये दोनों टीमें अभी पहुच सकती है लेकिन RCB के अलावा और क्या-क्या समिकर्ण हो सकते हैं वो इन्हें फॉलो करने पड़ेंगे चलिए जानते हैं कैसे पहुचेंगी पहले बात कर लेते हैं कितना नुकसान हुआ है जिया RCB की जित से इन दोनों टीमों को नुकसान की बात की जाए तो अगर RCB नहीं जितती है मैच तो कहीं ने कहीं मुंबई के पास एड़वांचेस होता कि एक मुकाबला जितते रन रेट भी कम रहता तो कहीं ने कहीं मुंबई प्ले आफ के इंटरी कर लेती और अगर आज RCB हार गई होती तो कहीं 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 लखनव क्लियर रूप से अंदर चली गई होती तो कहीं ने कहीं RCB के जीतने से दोनों के थोड़े से समीकरन डगमगा गएं सब ज्यादा नुकसान लखनव सुपर जाइंस का हुआ है अब सवाल आता है कि आखिर मुंबई और लखनव कैसे पहुँचेंगी प्ले आफ में तो पहले बात करते हैं मुंबई इंडियंस की जियां मुंबई इंडियंस को प्ले आफ में पहुँचने के लिए अपना आकरी मुकाबला जो सनराइजर हैदराबाद से खेला जाएगा उसे किसी भी सूरत में जीतना होगा और थोड़े बड़े मार्जिन से जीतना होगा ताकि उनका रन रेट भी बहतर हो जाए अगर मुंबई ये मुकाबला जीत लेदी तो मुंबई के सूला अंख हो जाएगे अगर बात करें CSK की बात करें लखनओ की ये दोनों अपने में से एक भी मुकाबला हार जाते हैं सूला पॉइंट के साथ मुंबई के पास प्रबल चांस हो जाएंगे कि वो प्लेओफ में अपना स्लॉट बुक कर लेगी और कहिने कई प्लेओफ खेलते हुए भी नजर आएगी फिर बात करते हैं दूसरी टीम लखनओ सूपर जाइंस क्या लखनओ RCB की हार से डगमगा गई है क्या नहीं पहुँच पाएगी सवाल है आपको बता दे कि मुंबाइ इंडियन्स और RCB के दोनों के एक-एक मैजमा की है इस वक्त दोनों टीमों के चवदा-चवदा अंक है ऐसे में अगर इन दोनों टीमों से एक भी टीम हार जाती है तो लखनओ बिना किसी सपोर्ट के बिना किसी जीत के सीधे प्लेओफ में इ दावेदार हो जाएगी तो ये है कुछ ऐसा समीकरन इस हिसाब से लखनो और मुंबई अभी भी प्लेओफ में पहुंच सकती है और RCB के भी प्रबल चांस है कि वो अभी भी प्लेओफ में खेलेगी फिलाल आपको क्या लगता है कौन सी टीम इस बार IPL की ट्रॉफी जीते झाल